नेरुनगर अनाचौल के पास अंदेरी वाट क्रमंग 165 के विधान सभा के कैंडिडिट अशकवाज जौदफ पहुचे उतर भारतिय के बीच जहां उन्होंने उतर भारतिय जनता का मनोबल बढ़ाया और उनके हक के लिए लड़ने का वादा किया जैसे जैसे इलेक्शन के डिट नजदिक आ रहे है वैसे वैसे विधान सभा में राजनीती गर्मा रही है ऐसे में हर कोई अपने अपने शेत्र में खूल कर मतदान के लिए जनता का समर्थन मांगते नजर आ रहे हैं आपको बता दे भाउ ने इस शेत्र के लोगों के लिए नीज्वार्थ भावना से काम किया और नासिप उनकी जरुतों को समझा बलकि उनकी जरुतों को पूरा भी किया है यही वो कारण है जो भाव की लोग प्रियता का सर इतना उचा कर देता है कि उसे आग पाना मुम्किन नहीं है उत्तर भारतियों जो रिक्षा पे जीते हैं उनको सही में कही पार्किंग नहीं है और मैं चाहता हूँ कि मैं चुन के आने के बाद सबसे पहला उनका बंदोबस करूँगा कि जहां उनको पार्किंग मिलनी चाहिए और मतलब पार्किंग में उनकी गाड़ी को कोई नुक्सान नहीं पोचे इस दंग का बंदोबस मैं करके देने वाँ हूँ एक और आमित साटम है जिन्होंने जनता को गुलाम से जादा नहीं समझा और एक तरफ अशोक भाव जिन्होंने जनता को हमेशा सबसे आगे रखा और कभी उनका तिरसकार नहीं किया भाव के लिए शेत्र के लोगों का प्यार और समर्थन इस बात की गवाई देता है कि शेत्र का अगर कोई भला कर सकता है तो वह है भाव और यहाँ के लोग भाव को ही अपना समर्थन देंगे मणम जैसे कि आज असुप भाव जदों का यहाँ पर जाहिर सभा था वह उन्होंने बहुत सारी बाते बताए उप्रानी चीजी की याद दिला दी कि आपके लिए उन्हें क्या क्या किया था और एक गल्ती की वज़े से आज हम लोगं पस्ता रहे है पांच साल हम लोग ने बहुती दुख काटा है तो क्या कहिए दिया अशोग भाव जैसे कारे करता जो अशोग भाव ने जो किया है वो बीजेपी के आदमी ने कोई ने किया है और जबी भी हम लोग अशोग भाव हारने के बाद भी 5 साल तक अशोग भाव ने अपना ओफिस खोल के रखा है हमारे आम कारे करता लोगों को हमेश हेल्प करते हैं और किसी को भी बीजेपी हो या सेना हो या कोई भी पार्टी हो उसके लिए अशुगबाव एनी टाम खड़े रहते हैं ऐसा नहीं बोलते कि हमारा पक्षका नहीं है या हमारे पार्टी से नहीं है उनका इंगोर नहीं होता है और अशोबा जैसे कैंडिडिट को चुन के लाना बहुत बड़ी बात है बीजेपी की बीजेपी जो जीत के आई है उनसे जब मिडल क्लास वाले जाते हैं स्लम एरिया वाले जाते हैं कुछ भी पुछने के लिए तो उनका कहना यह है कि मुझे स् बिल्डिंग से वोट मिला है मैं बिल्डिंग का काम करूंगा बिल्डिंग के लोगों के साथ रहूंगा इसके मतलब स्लम एरिया के रहने वाले पब्लिक पब्लिक नहीं है उनका वोट उनके लिए इंपॉर्टन्स नहीं है आप भी आप यहां पे ग्रही है महिला है कुछ महिलाओं की भी सुनुस्या होती है जैसे कि यहां पर जो गटर है वो भर जाते हैं तो आप लोगों को तकलिफ होती है बच्चों की कुछ चीज़े यहां पर जिसे बीमारिया हो जाती है तो यह सब के महिलाओं के लिए उन्होंने असोग भागड़े जो गधाय की ती बाल व उनके पास लेटर राइटिंग में देते हैं वो अपने हिसाब से काम करते हैं हम लोग बीजेपी सरकार के पास नहीं जाते हमारा जो थे कांग्रस के हम लोग उनके पास हारने के बाद भी हम उनसे यल्प लेते हैं वह कुछ उनकी जो गलत है लोग सब्त भी अब सब्सक्र सब्सक्राइब कर दोबनें वालों तो पांटी वालेक पूले यह था दो नेटा का बराबरी होता है है आप क्या का पहुत सब्सक्राद के लिए और फैल किना बज़े का चेप बज़े का पास बज़े बोलेगा तरह रेपन जाहिगा हम लोग हाँ पूरा नेरो नंगर से अम लोग जाएगा